सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to entgurgaon.com। मैं हूं doctor Manish Prakash, Mayom hospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से बातचीत करूंगा एक कॉमन प्रॉब्लम के बारे में, tonsil stones. Tonsil stones और जिनको हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में tonsilloliths कहते हैं, हमारे गले के अंदर टॉन्सिल्स में बन जाते हैं और इनके बनने की वजह से हमें कई कॉमन symptoms होते हैं, जैसे कि बैड ब्रेथ होना, गले में खराश होना, गले में चुभन का एहसास होना या फिर कान में दर्द होना। आइए तो जानते हैं इस प्रॉब्लम के बारे में और डिटेल से। tonsilloliths या टॉन्सिलर stones येलो या वाइट कलर की डेब्रिस हो सकती है जो हमारे टॉन्सिल्स के अंदर जो क्रिप्ट्स होते हैं उनमें बन जाती है या जम जाती है। इसके वजह से हम देखते हैं कि patient को गले में इरिटेशन होना, खराश होना, दर्द का सेंसेशन होना या फॉरेन बॉडी का सेंसेशन होना और उनके कान में दर्द का एहसास होना भी symptoms इसके हो सकते हैं। इसके साथ साथ जब कभी patient मुंह खोलता है तो उसको ये शीशे में दिख जाते हैं और कई बार जो पेशेंट्स इससे घबरा जाते हैं या डर जाते हैं, जैसे कि मुंह में कोई घाव तो नहीं बन रहा है या कैंसर तो नहीं बन रहा है, अक्सर ये परेशान होके डॉक्टर्स के पास पहुंचते हैं। आइए तो जानते हैं इस सिचुएशन में हम उनका treatment कैसे करते हैं। सबसे पहले हम उन टॉन्सिल्स की साइज़ को चेक करते हैं और tonsil में क्रिप्ट्स को चेक करते हैं। कई पेशेंट्स में tonsil क्रिप्ट्स काफ़ी गहरे हो सकते हैं और उनमें बैक्टीरियल कोलोनाइजेशन हो सकता है। इसके वजह से जो क्रिप्ट्स में खाना वगैरह, डेड सेल्स, म्यूकस या सलाइवा फंस जाता है, इस पे बैक्टीरियल बायोफिल्म बनने लगती है और बैक्टीरियल बायोफिल्म के वजह से उसमें क्रिस्टल्स जमा होके ये stones फॉर्मेशन हो जाती है। जब ये stones छोटे होते हैं तो patient को परेशान नहीं करते, सिर्फ बैड ब्रेथ की तरह patient को फील हो सकते हैं। जैसे जैसे इनका साइज़ बड़ा होता जाता है, गले में इनकी वजह से परेशानी बढ़ती जाती है और कई पेशेंट्स इसकी वजह से काफ़ी इरिटेटेड फील करते हैं। हम लोग रेकमेंड करते हैं कि रेगुलर बेसिस पे हमें गले की सफाई करनी चाहिए, जैसे कि गार्गल्स करने चाहिए, स्मोकिंग वगैरह से बचना चाहिए। अगर हमें गैस या एसिडिटी की प्रॉब्लम है तो उसका हमें कंट्रोल करना चाहिए। हमारी फूड और डाइटरी हैबिट्स को हमें चेंज करना चाहिए। हर बार खाना खाने के बाद हमें ब्रश करना चाहिए और हमें गले में सॉल्ट वाटर से गार्गल्स करने चाहिए। इसके साथ साथ रेगुलर बेसिस पे पानी पीने से भी इस प्रॉब्लम में हमें फ़ायदा मिल सकता है। जिन पेशेंट्स में ये tonsil स्टोन बार बार बनते रहते हैं और उनको ये तंग करते हैं, तो उस तरह के सिचुएशन में हम लोग patient को इसके treatment के लिए रिकमेंडेशन करते हैं।
जो इसका treatment है उसमें हम इनको मैनुअली कोई स्कूप के ज़रिए निकाल सकते हैं, जिससे patient को गले में हो रहा दर्द या इरिटेशन में आराम पड़ जाए। अगर ये बार बार हो रहे होते हैं, उस तरह की सिचुएशन में हम लोग या तो लेज़र के द्वारा या कोबलेशन के द्वारा इन क्रिप्ट्स को ख़त्म कर सकते हैं। इस प्रोसेस को हम लोग कोबलेशन क्रिप्टोलिसिस कहते हैं, जिससे tonsil के ऊपर का सरफेस स्मूथ हो जाता है और उसमें बार बार खाना फंसने या स्टोन बनने की टेंडेंसी ख़त्म हो जाती है। जिन पेशेंट्स में हम देखते हैं बार बार टॉन्सिल्स में इन्फेक्शन होने लगता है stones की वजह से और उनको बार बार एंटीबायोटिक खाना पड़ता है इस इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए, उस तरह के पेशेंट्स में हम टॉन्सिल्स को जड़ से रिमूव कर सकते हैं। इस प्रोसेस को हम लोग टॉन्सिलेक्टमी कहते हैं और ये प्रोसेस या तो लेज़र के द्वारा या फिर कोबलेशन के द्वारा आसानी से किया जा सकता है। अगर ये ऑपरेशन करके टॉन्सिल्स को निकाल दिया जाता है तो ये एक स्थायी तरह का इलाज होता है, जिससे फिर patient को ये प्रॉब्लम फिर से नहीं होती है। इसके साथ साथ ऑपरेशन के बाद हम patient को खान पान का, गले की साफ़ सफाई का, दांतों की साफ़ सफाई का सजेशन देते हैं और अगर कोई एसिड की प्रॉब्लम patient को बन रही है तो इसके लिए भी इसका treatment मस्ट है। Thank you.